दोस्तो आज मैं All India Muslim Personal Lab Board और इमारत शरिय बिहार जारखन वो उडिसा के बारे में कुछ बहुत ही अहम और मुफीद बाते करने जा रहा हूँ दोस्तो अभी पिछले दिनों 14 मार्च से 23 मार्च तक मुस्लिम Personal Lab Board में पूरे मुलक में आसान और मस्लून निकाह के उन्वान से निकाह को आसान बनाने की एक बड़ी मुहिम चलाई जिसकी गूज पूरे हिंदुस्तान में सुनाई थी और उसका सबसे बड़ा असर ये हुआ कि मुक्तलिफ शहरों, कस्बों और गाउं में इस उन्वान से प्रोग्राम मुनाकिद किये गए, मसाधिद में इस सिसले में तकारीश की गई और लोगों में लेदारी लामे की कोशिश की गई पूरे हिंदुस्तान के उस अख़बारात के सरेवक्त पर बड़े बड़े इश्किहार भी शाय कराए गए इस प्रोग्राम को लेकर मुस्मिन परसलाब बॉर्ड में किताबचे, पॉंप्लेट और पॉंस्टर भी शाय कराए इसके लावा मुस्मिन परसलाब बॉर्ड के तमाम मिम्राम का एक बयान भी सामने आया इनके दस्तख़त के साथ और जिसमें तमाम मुस्मान आने हिंद से अपील की गई कि अपने निगाहों को सुन्नत के मताबिक आम करें और जादा जादा आसान बनाए आप उस पर्चे को स्क्रीन पर भी देख सकते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं इस इकराद नामे को इसमें तक्रीबन नौ उल्मा एकराम के दस्तख़त शामिल है उसमें हैं पहला है निकाह को आसान बनाएंगे बेजा रसुम और वाज खास तोर पर जहेज के मतालबा मंगनी हल्दी वगरा जैसी चीजों से परहेज करेंगे बारात की रस्म को खत्म करते हुए मस्जिद में सादगी के साथ निकाह का तरीका इक्तियार करेंगे तीसरा है निकाह की दावद का इसमाम सिर्फ बेरून शहर के महमान और घरवाले घर के अफराद के लिए करेंगे चोधा है निकाह की तगरीब ту ताम से इहतराब करेंगे पांचवा है दावत वलीमा सादगी के साथ दौलत किनुमाईश के बगार गुरबा और मसाकिन का ख्याल रखते हुए करेंगे छटा है जिस महफिल निकाह दावत वलीमा में सुन्नत और शरीत का ख्याल रखा जाएगा उसकी ताइद और स्थाइश करेंगे साथवा है महफिले निकाह और दावते वली में में आतिश बाजिक गाना बाज़ा वीडियो गराफी और खेल तमाशे से बच्चते हुए निकाह के लिए टिम्ती रुका और टिम्ती स्टेज का इस्तेमाल नहीं करेंगे आटवा है नौजवान अपने निकाह को साथगी के साथ कम खर्च में अजाम देंगे नौवा है निकाह के तैश उदा वक्त की सखती से पाबंदी करेंगे दसवा है निकाह के बाद सुन्नत और शरीयत के मताबिक खुशगवार इसदवाजी जिन्दगी गुजारेंगे और अपनी बीवी के साथ बेहतर सलूप करके अल्ला और उसके रसूल पाक से लिए रजामंदी हासिल करेंगे ग्यारवाएं अवलाद की नेमत में असर आने पर उसकी बेहदर तालिम और तर्वियत का इहत्माम करेंगे और उसे पाबंदे सुन्नत और शरीयत बनाने की हद्तल इमकान कोशिश करेंगे इसमें अपील की गई है तमाम बिराद नारा इसलाम से दर्खास्त है कि आप उपर लिखी यही बातों का अक्रार करें और उन पर अमल का मिज़ाज बनाएं कि यह शरीयत की पसंद और वक्त की अहम जरूत है इसमें जिन उल्माए कराम के दस्तखत हैं उनमें मौना सेद मुहम्मद रावे हसनी नदवी हजरत मौना सेद मुहम्मद वली रहाँमानी हजरत मौना सेद अर्शर्मदनी मौना फखरुद्दीन अशर्फ अश्रफ जीलानी मौना असगर अली इमाम महदी सलफी जनाब सादत Knights ल्लाह उसैनी मौलाना सेद कलब जavíaट-नक्वी मौलाना अबैदुल्लाख खान आजमी और अल्लामा निसार हुसाइन आगा साहब के दस्तखत इसमें शामिल है और इसमें तमाम मुसल्मानाने हिंद से ये अपील की गई है कि निकाह को पूरी तरह सुन्यत और शरीयत के सांचे में ढाल कर आप निकाह को आसान बनाए ताकि ये हमारे समाच के गरीब से गरीब लोगों के लिए भी शादी करना और अपनी बच्चियों का निकाह करना आसान हो जाए इसके अलावा मुसलिम परसनला बोर्ट की तरफ से पूरे हिंदुस्तान में जगा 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 जो जलसे किये गए है वहां भी इस एकरार नामे को बाटा गया है और सब लोगों से बरसर महफिल इस एकरार नामे की ताईद हासल की गई है दोस्तों इन परोग्राम के खातेखा असरात भी मुरत्ब हुए लेकिन जितनी जल्दी उसके असरात मुरत्ब हुए उतली जल्दी उसके असरात जायल भी होगे क्योंकि दोनों महीं को रिवायती अंदाज में मुनकित किया गया और इससे उम्मत के नौजवान और काल्जों में तालिम यापता स्कॉलर्स को बिल्कुल नहीं जोरा गया एक खास बात इसकी नाकामी की ये भी रही कि ये दोनों मुहिम एक मखसूस फिक्र के हामिलों के दर्मयान चलाई गई और उन महलों और शहरों को बिल्कुल नजर अंदास कर दिया गया जहां इस फिक्र के बराक्स दूसरी फिक्र के हामिलों मुसल्मान रहते थे इस तरह ये मुहिम एक खास तबका और मखसूस फिक्र रखने वाले अफराद की मुहिम बनकर रह गई और इसी मुहिम को एक कामियाद मुहिम के तोर पर मतारफ कराए गया दोस्तो आसान और मस्रूल निकाह उर्दू तालीम के फरोग देने जैसे मुहिम है लोक्त की बहुत अहम जरूरत है और इसे जदीद तक्निक के साथ साथ साइन्टिफिक अंदाज में मुनजब मनसूबा के साथ पूरे हिंडुस्तान और फरोग देने की जरूरत है लेकिन अगर इसे सिर्फ एक तब्गा की तन्जीमी काविश के तौर पर पेश किया जाएगा तो ये कभी कामयाब नहीं हो सकेगा दोस्तो मुस्लिम परसल लाब बोर्ड का दायरा पूरे हिंडुस्तान में उसी है मरकजी और रियास्ती सतह पर आज भी इसके असरात बहुत जादा है लेकिन मुस्लमानों के मसायल को अमनी तोर पर इस तन्जीम ने कभी नहीं उठाया आम मुस्लिम तन्जीमों की तरह एक प्रेस रिलीज जारी करके हमेशा अपनी जिम्मदारियों का दामन जार लेना ये अपना फरिजा समस्ती रही है मुस्लिम परोफेशनल का उनके पास नकोई रिकॉर्ड है और नहीं मुस्लिम मसायल के सिल्सले में इनके पास कोई एक डाटा आप कहले वो मुझूद नहीं है इस तन्जीम का जादा तर फोकस मुसल्मानों के उन जज़वाती मसायल से रहता है जिन को भुना कर उसके जिम्मदार मीडिया में खूब चर्चा में रहते हैं और सियासी स्था पर उसके फायदे हासल करते रहते हैं यहीं वज़ा है कि यह तन्जीम अमली मैदान में काम्याब सावित नहीं हो सकी दोस्तों अब हम बात करते हैं इमारत शरीय बिहार जारखंग वो उरीसा की पत्ना में इसकी हेड ओफिस है और यह एदारा बिहार में हर जिला और बलाग सता पर सरक्रम है और जारखंग और उरीसा के कुछ हलाकों में भी बासर है लेकिन यह तन्जीम भी अमली सता पर मुसल्मानों के दर्मियान से अपनी साथ खो रही है उसकी सबसे बड़ी वज़ा यह है कि अमारत शरीय का हमेशा एक स्यासी रुजहान रहा है और एक खास पार्टी के साथ मिलकर मुसल्मानों के वोटों का सौधा करने का इर्जाम इस तन्जीम पर हमेशा लगता रहा है या इस तन्जीम से जो वाबस्ता जो अलमा है उन पर ये इर्जामात हमेशा लगता रहा है इसकी वज़ा से दूसरी पार्टी के मुसल्मान लीडर इससे हमेशा बरगश्टा रहे हैं इमारत शरीय भी अपनी रिवायती कारकरदी के सबब अपने असरो रुसुख के बावजूद वो कारणामे आंजाम नहीं दे सका जो उसे देना चाहिए और उर्दू के फरोग के लिए पिछले दिनों पूरे बिहार और जारखन और उरिसा में बड़े पैमाने पर जो महिम चलाई गी थी और जिसके नतीजे में लोगों में काफी बेदारी आई लेकिन उसका कोई जमीनी असर नहीं देखा गया उसकी सबसे बड़ी वज़ा ये है कि जिस साइंटिफिक अंदाज में ये काम होना चाहिए था उसे इतबार से काम ही नहीं हुआ सबसे पहले उर्दू असाथज़ा को जोर कर उसके मसायल को समझ कर आगे बढ़ने की जरूत थी और उसको स्कूल और मदरसा से लेकर आफिसों तक जो अर्दू के मसायल है उसको हल करने की जरूत है दोस्तो आपको याद होगा कि पिछले दिनों जून में जून के बाद जब स्कूल खुलने की बात आ रही थी तब महकमे तालीम बिहार के महकमे तालीम ने सिकेंडरी स्था से अर्दू को खत्म करने के लिए एक लेटर जारी किया था जिस पर महिजबाने अर्दू में बड़ी तश्वीश और बेचैनी हुई लोगों ने बहुत हंगावा किया लेकिन ऐसे मौके पर भी इमारत श्रीया ने कोई भी आगे बढ़ेर पेश आपश्यक्दान का अपना फरीजill नहीं समझा तो ऐसे मौके पर इमारत श्रीया को काम करने की जरूत है इमारत श्रीया को नए अजमों हसला के साथ मुस्लिम मसाइल और उर्दू के मसाइल को आगे लेकर एक कायदाना रोल अदा करने की जरूरत है दोस्तों अगले वीडियो में हम जमियत अलमा हिंद, अजमल फाउंडेशन, जमात रजाय मुस्तफा, रजाय केडमी, वक्ट बोर्ड और इसी तरह दूसरी मुस्लिम तजिमों के हवाले से उनकी कारकरदी के बारे में, उनकी खिद्मात के बारे में हम बात करेंगे हमसे इसी तरह जूरे रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लें और बिल आइगें दबा लें